नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
देश में अप्रैल के मध्य में चरम पर पहुंच जाएगी कोरोना महामारी की दूसरी लहर। वैज्ञानिक वैज्ञानिकों का अनुमान है कि कोरोना महामारी की दूसरी लहर अप्रैल के मध्य में चरम पर पहुंच जाएगी। वैज्ञानिकों ने यह अनुमान एक गणितीय मॉडल का इस्तेमाल कर लगाया है। वैज्ञानिकों का यह भी कहना है कि मई अंत तक संक्रमण के मामलों में काफ़ी गिरावट देखने को मिल सकती है। बता दें, देश में कोरोना की पहली लहर के दौरान इसी मॉडल के आधार पर अनुमान लगाया गया था कि कोरोना संक्रमण के मामले अगस्त में बढ़ेगी और सितंबर तक चरम पर होंगे। मौसम विभाग 7 अप्रैल से मौसम में बदलाव। तेज धूप, गर्म हवा से इन दिनों रांची के मौसम से लोग परेशान हैं। हालांकि मौसम विभाग ने 7 अप्रैल से मौसम में बदलाव की संभावना व्यक्त की है। बता दें, 7 अप्रैल को आकाश में बादल छाए रहेंगे, जबकि कहीं कहीं बूंदाबांदी हो सकती है। मौसम में यह बदलाव स्थानीय कारणों से संभव है। एयरपोर्ट, ट्रेन और बसों में सख्ती, मास्क नहीं लगाने पर भेजेंगे वापस। सरकार ने कोरोना की दूसरी लहर को देखते हुए एक बार फिर सख्ती बढ़ा दी है। बता दें, airport, train, railway station, bus अड्डा, ऑटो, बाजार में आपदा प्रबंधन से जुड़े दिशा निर्देश का अनुपालन नहीं करने वाले की धरपकड़ शुरू कर दी गई है। सघन चेकिंग अभियान शुरू कर दिया गया है। वहीं टिकट रहने पर भी मास्क नहीं पहनने वालों को यात्रा नहीं करने दी जाएगी। होमगार्ड जवान 5 अप्रैल से जेल भरो आंदोलन के लिए तैयार। बिहार राज्य की तर्ज पर झारखंड में सुविधा देने सहित अपनी विभिन्न मांगों को लेकर आंदोलन कर रहे होमगार्ड जवानों की नाराजगी बढ़ती जा रही है। बता दें, झारखंड होमगार्ड वेलफेयर एसोसिएशन के बैनर तले चलाया जा रहे इस आंदोलन में प्रशासनिक हस्तक्षेप पर जवानों ने कड़ी नाराजगी जाहिर की है। आंदोलनकारियों का कहना है कि प्रशासन बार बार बल प्रयोग कर उन्हें शांतिपूर्ण आंदोलन करने से रोक रहा है। इससे बतौर नागरिक संविधान में प्राप्त उनके अधिकार का उल्लंघन हो रहा है। एसोसिएशन की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि अगर उनकी मांगों पूरी नहीं होती है तो जवान आगामी 5 अप्रैल से जेल भरो आंदोलन करेंगे। झारखंड में फिर लॉकडाउन, 6 अप्रैल को निर्णय लेगी सरकार। कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए झारखंड सरकार लॉकडाउन में लगाई गई पाबंदियों पर दी गई कुछ छूट वापस लेने पर विचार कर रही है। बता दें, मुख्यमंत्री hemant Soren अधिकारियों से लगातार संक्रमण की स्थिति पर रिपोर्ट ले रहे हैं। मुख्यमंत्री hemant Soren की अध्यक्षता और आपदा प्रबंधन मंत्री बन्ना गुप्ता की मौजूदगी में आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक 6 अप्रैल को होगी। इस बैठक में मुख्य सचिव के साथ गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन के सचिव, स्वास्थ्य सचिव भी होंगे। 8 अप्रैल को गोड्डा से खुलेगी हमसफर एक्सप्रेस। गोड्डा वासियों की इंतजार की घड़ी अब खत्म हो गई है। बता दें, 8 अप्रैल 2021 को गोड्डा वासियों के लिए ऐतिहासिक दिन होगा। गोड्डा रेलवे स्टेशन से पहली ट्रेन हमसफर एक्सप्रेस चलेगी। बता दें, सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे हरी झंडी दिखाकर हमसफर एक्सप्रेस की शुरुआत करेंगे। इसको लेकर गोड्डा रेलवे स्टेशन पर जोर शोर से तैयारी की जा रही है।
झारखंड के चाईबासा में 30 अप्रैल तक धारा 144। झारखंड के चाईबासा में धारा 144 लागू कर दी गई है। लगातार बढ़ रहे कोरोना वायरस संक्रमण को रोकने के लिए चाईबासा जिला प्रशासन ने शासन के आदेश से 30 अप्रैल तक पूरे जिले में निषेधाज्ञा के तहत धारा 144 लगाया है। बता दें, पश्चिमी सिंहभूम जिला प्रशासन ने बढ़ते कोरोना संक्रमण को लेकर सख्ती दिखाते हुए यह बड़ा फैसला लिया है। एक अप्रैल से मनरेगा में रोज दो सौ पच्चीस रुपया मजदूरी। मनरेगा के तहत एक अप्रैल से अब श्रमिकों को दो सौ पच्चीस रुपये प्रति मानव दिवस के रूप में पारिश्रमिक दी जाएगी। बता दें, मुख्यमंत्री hemant Soren की स्वीकृति के बाद ग्रामीण विकास विभाग ने राज्य के सभी उपायुक्तों, उप विकास आयुक्त सह जिला कार्यक्रम समन्वयक को बढ़े हुए दर से भुगतान करने से संबंधित पत्र जारी कर दिया गया है। मुख्यमंत्री hemant Soren ने विधानसभा में भी इससे संबंधित घोषणा की थी। उन्होंने तब कहा था कि केंद्र सरकार वन नेशन वन टैक्स की बात करती है तो मनरेगा में एक समान मजदूरी क्यों नहीं देती। झारखंड के रांची और जमशेदपुर क्रिटिकल स्टेज में। राज्य में कोरोना का संक्रमण घटने से एक समय सभी जिले क्रिटिकल स्टेज के दायरे से बाहर आ गए थे, लेकिन दोबारा संक्रमण बढ़ने से एक बार फिर विभिन्न जिले इस ओर बढ़ने लगे हैं। बता दें, रांची तथा पूर्वी सिंहभूम इस स्टेज में पहुंच चुका है। यदि संक्रमण बढ़ने की यही रफ्तार रही तो शीघ्र ही लगभग कई जिले क्रिटिकल के दायरे में आ जाएंगे। आईसीएमआर के अनुसार जिले में एक लाख की आबादी पर पंद्रह से अधिक सक्रिय केस होने को क्रिटिकल माना जाता है। झारखंड में छह सौ चौरानवे नए मरीज मिले हैं, जो रांची से तीन सौ अड़सठ, बोकारो उनतीस, देवघर नौ, धनबाद तैंतीस, दुमका बत्तीस, पूर्वी सिंहभूम तिरानवे, गढ़वा दो, गिरिडीह छः, गोड्डा पाँच, गुमला अठारह, हजारीबाग ग्यारह, जामताड़ा सात, खूंटी दस, कोडरमा नौ, लातेहार पाँच, लोहरदगा तीन, पाकुड़ चौबीस, पलामू एक, रामगढ़ पाँच, साहिबगंज सोलह, सिमडेगा दो, पश्चिमी सिंहभूम से छः मरीज मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख पच्चीस हजार पाँच सौ पचासी है। वहीं एक लाख बीस हजार पाँच सौ बासठ लोग स्वस्थ हुए और एक हजार एक सौ चौदह लोग की मौत हुई। झारखंड में कुल एक्टिव केस तीन हजार नौ सौ आठ है। भारत में नवासी हजार उन्नीस नए संक्रमित मिले हैं। भारत में एक लाख चौंसठ हजार एक सौ इकतालीस की मृत्यु हुई है। वहीं भारत में एक्टिव केस छः लाख पचपन हजार अड़तालीस है। मधुपुर उपचुनाव के लिए hemant Soren की पक्की तैयारी। मधुपुर विधानसभा उपचुनाव को लेकर सत्तारूढ़ महागठबंधन गंभीर है। बता दें, प्रत्याशी की जीत सुनिश्चित करने के लिए झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष hemant Soren ने एक समन्वय समिति गठित की है। इसमें झामुमो, कांग्रेस, राजद समेत वाम दलों के प्रमुख नेताओं को शामिल किया गया है। मुख्यमंत्री hemant Soren के आवास पर शुक्रवार को हुई बैठक में इस बाबत सहमति बनी। महागठबंधन ने रणनीति बनाई है कि मधुपुर में एकजुट होकर चुनाव अभियान चलाया जाएगा।
Ranchi में 25 बड़े शराब माफियाओं पर कार्रवाई की तैयारी। झारखंड से बिहार और हरियाणा तक फैले अवैध शराब के काले कारोबार पर नकेल कसने को लेकर उत्पाद विभाग गंभीर हो चला है। इसी के मद्देनजर उत्पाद विभाग द्वारा काली सूची बनाई गई है। बता दें, सूची न सिर्फ झारखंड बल्कि बिहार पुलिस के साथ साथ बिहार के उत्पाद विभाग को भी थोड़ा सुकून जरूर देगी। बता दें, राजधानी में ही करीब 25 लोगों की सूची तैयार की गई है जो इस अवैध शराब के कारोबार में लगे हुए हैं। इन पर दबिश बनाने को लेकर दो विशेष टीम का गठन किया गया है। होम आइसोलेशन में रहने वाले मरीजों की जांच। Ranchi के उपायुक्त छवि रंजन के निर्देश पर मेडिकल टीम होम आइसोलेशन में रहने वाले कोविड पॉजिटिव मरीज के घर जा रही है। बता दें, टीम समय समय पर होम आइसोलेशन में रहने वाले कोविड पॉजिटिव मरीज के घर जाकर उनके स्वास्थ्य का जायजा ले रही है। साथ ही साथ यह मेडिकल टीम उन्हें मेडिसिन किट भी उपलब्ध करा रही है। झारखंड में राम मंदिर के लिए इक्कीस करोड़ राशि जमा। विश्व हिंदू परिषद झारखंड प्रांत कार्यकारिणी की बैठक शुक्रवार को हरमू रोड स्थित प्रांत कार्यालय में हुई। बता दें, बैठक की अध्यक्षता कार्यालय अध्यक्ष योगेंद्र नाथ सिन्हा और संचालन प्रांत मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र साहू ने किया। इस मौके पर प्रांत मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र साहू ने श्री राम जन्मभूमि मंदिर निर्माण निधि समर्पण अभियान की जानकारी दी। उन्होंने बताया कि अभियान के तहत झारखंड प्रांत में कुल बीस हज़ार सात सौ सत्तावन गाँव तथा अट्ठाईस लाख एक हज़ार आठ सौ छिहत्तर परिवार तक संपर्क किया गया। इस अभियान में अट्ठाईस हज़ार एक सौ सतासी कार्यकर्ता सहभागी बने। इसमें लगभग इक्कीस करोड़ ग्यारह लाख रुपया राशि जमा हुई है। डीजल की जगह सीएनजी से चलेगी निगम की 40 बसें। Ranchi को जहरीली धुएँ से मुक्ति दिलाने के लिए Ranchi नगर निगम नई कवायद करने जा रहा है। बता दें, Ranchi नगर निगम ने डीजल से चलने वाली अपनी 40 सिटी बसों को सीएनजी में बदलने की योजना बनाई है, जिस पर निगम दो करोड़ रुपए राशि खर्च करेगा। बाबा बासुकीनाथ में स्पर्श पर रोक। झारखंड सरकार ने दुमका सहित विभिन्न जिलों में बढ़ रहे कोरोना संक्रमण के मामलों के मद्देनजर प्रसिद्ध तीर्थ स्थल बाबा बासुकीनाथ मंदिर में स्पर्श पूजा पर रोक लगा दी है। बता दें, श्रद्धालु अब यहाँ विधि से ही पूजा कर सकेंगे। इस विधि से पूजा के लिए मंदिर में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराना होगा। इस बारे में आपदा प्रबंधन विभाग और राज्य सरकार ने जिला प्रशासन को निर्देश दिया है। रनवे की रीकारपेटिंग के बाद Ranchi से शुरू होगी फ्लाइट। Ranchi स्थित बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से जल्द ही कई शहरों के लिए उड़ान शुरू होने वाली है। बस इंतजार है रनवे की रीकारपेटिंग का काम खत्म होने का। बता दें, रनवे की मरम्मत का काम 27 अप्रैल को खत्म होने के बाद कई शहरों के लिए उड़ानें शुरू करने की योजना है।
तीन माह में सत्तर प्रतिशत आबादी को टीकाकरण के लिए रोज दो लाख सतहत्तर हजार टीका। झारखंड में कोरोना वायरस से बचाव के लिए टीकाकरण की रफ्तार कई राज्यों की तुलना में सुस्त है। हालांकि राज्य सरकार विशेष अभियान चलाकर टीकाकरण की रफ्तार में तेजी लाने का लगातार प्रयास कर रही है। बता दें, राज्य में अभी तक चौदह लाख बयालीस हजार लोगों को पहली डोज का टीका लगा है। यदि राज्य की सत्तर फीसद आबादी को कोरोना से प्रतिरक्षित करना है तो तीन अप्रैल से अगले तीन महीने तक रोज दो लाख सतहत्तर हजार लोगों का टीकाकरण करना होगा। ईडी ने नक्सली रविंद्र गांझू पर मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट में दर्ज की प्राथमिकी। ईडी ने कुख्यात नक्सली पंद्रह लाख रुपए के इनामी रविंद्र गांझू व उसके सहयोगियों पर मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट में प्राथमिकी दर्ज की है। बता दें, ईडी ने राष्ट्रीय जांच एजेंसी में रविंद्र गांझू पर दर्ज प्राथमिकी को आधार मानते हुए यह प्राथमिकी दर्ज की है। बता दें, पूर्व में एनआई ने रविंद्र गांझू के एक सहयोगी लातेहार के चंदवा निवासी मृत्युंजय उर्फ सोनू को गिरफ्तार किया था, जिसके ठिकाने से दो करोड़ चौंसठ लाख रुपए बरामद किए गए थे। पलामू में शिक्षा व्यवस्था लचर। पलामू जिले में लचर शिक्षा व्यवस्था से शिक्षा की बुनियाद लड़खड़ाने लगी है। बता दें, शिक्षकों की कमी गुणवत्तापूर्ण शिक्षा पर बड़ा सवाल खड़ा कर रहा है। आधारभूत संरचना की कमी के कारण विद्यालयों में बुनियादी सुविधाएं तक नहीं हैं। नौसेना के युद्धपोत के लिए रांची में तैयार होगा इंजन। भारतीय नौसेना के मध्यम दर्जे वाले युद्धपोत का इंजन रांची में मेक इन इंडिया के तहत बन रहा है। बता दें, एचईसी के सूत्रों ने बताया कि रक्षा मंत्रालय के Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited के रांची स्थित मेरीन डीजल इंजन प्लांट में इंजन का निर्माण होगा। धन्यवाद।